हद हो गई, अब तो अगला प्रोजेक्ट दे ही दिया जाए सरजे, प्रोजेक्ट देने से पहले मैं कुछ अर्ज करना चाऊँगा बक्ति रहो पहले प्रोजेक्ट में ये कहा गया कि प्रोजेक्ट छोटा है जल्दी खत्म हो जाएगा लेकिन वो पूरे तीन महीने चलता रहा दूसरे प्रोजेक्ट में भी क्लाइट मीटिंग के 20 दिन बाद प्रोजेक्ट मिला और काम चुरूँआ एक महीने बाद जबकि मीटिंग में मैंने थाबिद कर दिया कि डिवलप्मेंट में देरी नहीं है प्रोजेक्ट लेट मिला है और शेकर भी उत दिन सारे सच कहने ही वाला था कि प्रोजेक्ट मैनेजर ने फिर से अपनी चाल चल दी क्लाइट नोड रिस्पोंडिंग करके पाट टाल ली नई तो उसी दिन सर्जी मुझे घर जाने की छुट्टी मिल जाती और आज आप फिर से प्रोजेक्ट दे रहे हैं इस प्रोजेक्ट से पहले गिठव के किसी कोड मैं पंगा आ जाएगा और मैं एक महिने के लिए फिर लटक जाओगा आप फिर से प्रोजेक्ट दे देंगे और इस प्रोजेक्ट से पहले कोई न कोई डेवलोपर resign مار کر चला जाएगा और इस तरह ना तो development के लिए कोई रहेगा और नहीं छुटे मांगने वाला रह जाएगा तो सिर्फ project और यही होता रहा है सर्जी प्रोजेक्ट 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 मिलते रही है लेकिन increment नी मिला सर जी increment नी मिला मिला है तो सिर्फ ये project project के managers ने project को चुटियों के खिलाफ एक हधियार की तरह इतिमाल किया है सर जी दो projects के beach office के बाहर ये चुटियों का धंदा करते हैं धंदा जहां HR पटाए जाते हैं हुनी को सारे समयों से छिलाए जाते हैं और रह जाते हैं सिर्फ प्रोजेक्ट लोग इंजिनियरिंग के लिए अपनी जमीन जायदाद बेश कर पड़ते हैं और मिलते हैं तो सिर्फ प्रोजेक्ट और तो नहीं अपने एने जेवर याता कि मंगल सूतर तक बचे हैं बच्चों के लिए और उनके बच्चों को भी मिले हैं प्रोजेक्ट Xcode.net जावा में घुस घुस के कई सारे इंजेनियर्स खुद बन जाते हैं प्रोजेक्ट और उने भी मिलते हैं तो सिर्फ प्रोजेक्ट इहाल पूरे हिंदुस्तान के कमजोर और सताय हुए इंजेनियर्स का है आज उन सबकी नजरे आप पर गड़ी है आप पर कि आप उन्हें क्या देते हैं इंक्रिमेंट या प्रोजेक्ट अगर आप उन्हें इंक्रिमेंट नहीं दे सकते तो बंद कीजिए ये आउट्सोर्सिंग उखार भेगिए इन कंप्यूटर्स को भार दीजिए और इस्टाल कीजिए इन सारे सॉफ्ट्वेर्स को ताकि प्रजेक्टों के इन चक्रों में इंजिनिर तबाह न हो बर्बाद न हो बर्बाद न हो